राजाओं की जो सेना है वो यहां से दुस्मर पर नजर रखती होंगी सब्सक्राइब करें मेरे यूटूब चैनल को और साथ ही घंटी पर पैस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिकेशन पहुंचें सबसे पहले आपके पास हेलो दूस्तों कैसे हो आप आसा करता हूँ ठीठा की होंगे यार घर में बैठ बैठे बोर हो रहे थे तो सोचा क्यों न अपने घरे दिखा दूँ आपको मैं और साथ मैं ही एक बार अपना एरिया दिखा दूँ कैसा है यहां की जगा तो चलिए परे रूम से सुरू करते है हुआ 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 है और मेरे घर के पास है एक स्पेशल चीज जो की है राजाओं के जमाने का खंडर इसकी एक खासे चीज मैं आपको दिखाता हूँ आप दिखे देख रहे होंगे इसके उपर एक पेड लगा हुआ है इस पेड का सारा का सारा बजन इस खंडर के उपर ही है मगर फिर भी इसक कितने भूकों आये तब भी यह टूटा नहीं तो आप देख सकते हो पुराने जमानों में किस तरह के काम होते थे इसका मैं एक पास से लुक का आपको दिखाता हूँ तो यह है वो खंडर जो आपने पीछे से देखा चलो आपको लेकर चवता हूँ उसके अंदर तो आप चलिए मेरे साथ कि इस खंडर को देखके मुझे लगता है कि राजाओं की जो सेना है वो यहां से दुश्मर पर नजर रखती होंगी क्योंकि यहां पे हर जगा जो है वो छेड़ छेड़ी है यह किसलिए है उसका है गन निकाल के यहां से लड़ाई करते हों गन नहों तो भाले हों यह करता है मगर यह जो है खंडर यह सिर्फ दुसमन के ओपर मैजर रखने के लिए ही इस तरह के बना जाते थे यह वो पेड़ है जो आप भार से देख रहे थे सिसको अब आप इस पो अंदर से देख रहे हैं यह देखिए इन छेदों की परदे से मैं आपको कर रहा था है इस हम एेला की इन सेंसे कैसे हैं जाइए मैं आपको है यह सी हlene इसको आपको जहारी है मैं ए जापकोutes है और जावप कर दासे क्कुछ से क्कुछ कर बह़रे है ज़क पेड़ किस्तrिक क 0-7 तो आप देख सहते हो गाई का बच्छळा और आप मैं इसका दिखाता हो आपको घर कहाँ पर है का घर एक बच्छळा वो है प्यारा सा अ क्डिखे गाई का बच्छळ अब जुखे है कि अगर के लिगा सामने है यह सामने है। तो यह है खंडर और यह है मेरा घर और घर के पास से यह वियू है आप देख सकते हो पीछे है ब्यास नादी और सारी पहाड़िया आपको दिख जाएंगी थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ मैं यह देखिए यह देखिए यह सारा वियू मेरे घर के पास से है यह देखिए बास यह देखिए यह देखिए जल चलोब हुआ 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 हुआ। तो इस तरह के होते हैं गाउं के रास्ते चलिए बाग जलते हैं तो दोस्तों कैसा लगा आपको मेरा घर मेरा गाउं और अब भी लाला इतना ही कर सकते हैं क्योंकि भीया करोना बाइरस ने तो ढंक से ले ली है तो कुछ जादा कर्म नहीं सकते तो मैंने घर के आसपास का आपको दिखा दिया फिलाल इतना ही था दिखाने के लिए और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही बेल प्रेस कर दें ताकि मैं जो भी वीडियो बनाओं वो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच आए तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्याबाद